नमस्ते ची कैसे हैं आप अन्न दाता सुखी भवा दोस्तों यह सिर्फ एक कहावत नहीं आशरवाद है मा लक्ष्मी ने नारची से कहा था कि महिला के हाथ में शुक्र बैठे होते हैं इसलिए जोते शास्त्र कहता है कि यह उपाय सुबह उठते ही महिलाएं करें तो घर में होती है कनक वर्षा क्या है वो उपाय? चींटियां जी हाँ चींटियां यह बेहत छोटे प्रानी हैं परन्तु यह सबसे महनती हैं वे अपने वजन के 10 से 50 गुना का वजन उठा सकते हैं फिर भी हम तुछ मानवी से नजर अंदास कर देते हैं पेरो तले को चल देते हैं आपको बता दू काली चीटी को विश्न भगवान का रूप माना गया है और इन काली चीटीों को शनिदीव जी का आधिपत्य भी प्राप्त है जोतर शांस्त्र के मुताविक चीटीों को विभिन चीजे खिलाने से देवतागन भी प्रसन होते हैं जैसे की काली चीटीों को सुबह उठते ही चावल के आटे में थोड़ा सा शक्कर मिलाकर खिलाना चाहिए या शुभ माना जाता है इस उपाय से भगवान विश्न जी प्रसन होते हैं जिससे मा लक्षमी की क्रिपा भी मिलती है वैसे नारियल के सुखे भूरे में थोड़ी सी चीनी मिलाकर चीटियों को डाल दे ऐसा करने से अगर आपके घर में नकारात्मक शक्तियों का वास है जैसे की घर में हमेशा कलेश बना रहता है वो खतम हो जाएगा और सकारात्मक उर्जा प्रवेश करती है एक और उपाय बताओंगी बादाम को पीस कर पाउडर बना ले उसमें थोड़ी सी चीनी मिला दे और चीटियों को खिला दे ऐसा करने से नौकरी को लेकर चल रही परेशानिया खतम हो जाती है यही नहीं अगर आपके उपर कर्जा है तो वो भी धीरे धीरे खतम हो जाएगा दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि हर उपाय में चीनी ही क्यों मिला रहे है चीटियों को चीनी खाना पसंद है इसलिए जी नहीं इसके पीछे एक और बड़ा कारण है शुक्र को चीनी बहुत पसंद है तो क्या जो तशास्त्र के अनुसार शुक्र जीवन में भौतिक सुख सुविधाओं का कारण माना गया है अब मान गए जीवन में सुख सुविधाएं हम सब चाहते हैं और जैसे की बताया कि मा लक्ष्मी ने कहां कि हमारे हाथों में यानि महिलाओं के हाथों में शुक्र निवास करते हैं इस तरह हमारे हाथों से शुक्र को प्रियचीज चीनी भगवान विश्ण स्वरूप काली चीटियों को खिलाएं तो आप समझ सकते हैं सोने पे सुहागा अब एक और उपाय भूने हुए आटे में चीनी मिलाकर इसको चीटियों को खिला दिना चाहिए ऐसा करने से अगर साड़े साती भी चल रही है तो उसका भी प्रभाव कम होता है तो यह उपाय में भी यह उपाय करती हूँ वैसे आटे में चीनी मिलाकर छोटी छोटी गोली बनाकर अगर आपके घर के पास तालाब है तो मचलियों को भी डाल दे इस से समरिधी बढ़ती है चीतियों को आप घर के बाहर खिला सकती है लेकिन चट के ऊपर नहीं यदि आप बहुत परिशान रहते हैं कि घर में बहुत सारी चीतियां आती है तो घर के बाहर ही खिलाए हमारे घर में सिर्फ हमारे आंगन के तुलसी मया के पास काली चीत आ रही है तो मैं वहाँ उनके लिए आटाचीनी डाल देती हूँ यहदान सुभा उठते ही करना चाहिए सुभा उठते ही आप सबसे पहले अपने दोनों हाथों को देखेंगे फिर अपने इश्ट देव का नाम लेते पलंग से उठें और जमीन को छूकर नमन करें फिर रसवय घर में यह मिश्रन बना लें घर के मुख्य द्वार को खोलने से पहले घर के पिछले आंगन के दर्वाजे को खोलना चाहिए यहां दर्वाजा ना हो खिड़की हो तो खिड़की को ही सही उसे खोलना चाहिए इस से अलक्षमी देवी बाहर चली जाती हैं फिर मुख्य द्वार खोल कर मालक्षमी का आवान करते हैं फिर इस तरह चीटियों को खिलाते हैं वैसे भी अच्छे कर्म और सेवा कभी भी व्यर्थ नहीं जाते कभी भी हमारे किसी भी कठिन समय में हमारे पुन्य फल ही हमारा सहारा बन खड़े होते हैं और मेरा तो ये मानना है नेक काम में देरी कैसे और नेक काम में स्त्री पुरुष भी ना देखे या उपाई सब ही कर सकते हैं अच्छा दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में नमस्ते